एक व्यक्ति अपनी पत्नी को विदा करवाने ससुराल गया। दो तीन दिन वहां रहने के बाद सास ससुर से विदा करने के लिए कहा। उस दिन बुधवार था। सास ससुर तथा अन्य संबंधियों ने कहा कि आज बुधवार है और बुधवार के दिन गमन नहीं करते। वह नहीं माना और उसी दिन पत्नी को विदा कराकर अपने शहर की ओर रवाना हो गया। रास्ते में उसकी पत्नी ने उसे पानी लाने को कहा। वह गाड़ी से उतरकर पानी लेकर लौटा तो देखा कि उसकी पत्नी के पास बिल्कुल उसके जैसी शक्ल वाला और उसके जैसे कपड़े पहने कोई दूसरा आदमी बैठा है। उसने गुस्से में आकर उस व्यक्ति से पूछा, तू कौन है और मेरी पत्नी के पास क्यों बैठा है? तब उसने जवाब दिया, यह मेरी पत्नी है और मैं इसे अभी अभी ससुराल से विदा कराकर ला रहा हूँ। दोनों आपस में झगड़ा करने लगे। झगड़ा होते देख सिपाही वहां आ गए। उन्होंने महिला से पूछा कि तुम्हारा पति कौन सा है? उसकी पत्नी कुछ भी न बोल सकी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि ये क्या हो रहा है। वह व्यक्ति भगवान से प्रार्थना करने लगा और इस अजीब सी परेशानी में मदद की गुहार करने लगा। तभी आकाशवाणी हुई कि बुधवार को गमन नहीं करने की बात न मानने के कारण यह परेशानी हुई है। तूने किसी की बात नहीं मानी, यह लीला बुद्धदेव भगवान की है। उस व्यक्ति ने बुद्धदेव भगवान से प्रार्थना की और अपनी गलती के लिए क्षमा मांगी। उसके हमशक्ल बनकर आए बुद्धदेव भगवान अंतर्ध्यान हो गए। उस व्यक्ति में चैन की सांस ली आई और पत्नी को सकुशल लेकर घर लौट आया। उसके बाद पति पत्नी नियम पूर्वक बुधवार को व्रत करने लगे। जो व्यक्ति यह कथा सुनता है और दूसरों को सुनाता है, उसे बुधवार के दिन यात्रा करने का दोष नहीं लगता है और सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है। अगर आपको मेरी कथाएं कहानियां थोड़ी अच्छी लगती हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।